नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत है। मैं पंडित एपी शुक्ला। आज का हमारा विषय जो है हस्तरेखा में ज्योतिष के लिए कौन सी रेखा या ज्योतिर्विद बनने के योग जो है हस्तरेखा से कैसे देखे जाते हैं। पीछे मैंने आपको पत्रिका में बताया था, पत्रिका में कौन से ऐसे योग होते हैं जिनके कारण आदमी ज्योतिषी बनता है या फिर उसको शौक होता है, या फिर कह लीजिए लंबे समय तक का। एक वो मैंने पीछे भी ये भी बताया था कि एक हवा का झोंका है और आपको जो है थोड़ा मोड़ा शौक हुआ एक आध डेढ़ साल, उसके बाद शौक खत्म हो गया। इस पर मैं बात करूंगा, इस पर चर्चा करूंगा, बताऊंगा रेखाएं और हाथ के बारे में कि कौन से ऐसे योग होते हैं। उसके बाद एक पत्रिका पे इन योगों को रख के देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं कि किन रेखाओं के कारण आदमी जो है ज्योतिष में बढ़ सकता है या फिर ज्योतिष की तरफ ही खिंचता है। देखिए, सबसे पहले ध्यान रखिए गुरु की। गुरु की अहमियत सबसे ज़्यादा है ज्योतिष के लिए। गुरु का पर्वत मतलब ये हिस्सा जो है अच्छे से उठाना चाहिए, बहुत ज़्यादा दबा नहीं हो, बहुत ज़्यादा उठाना हो, सामान्य स्थिति होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा इस पर रेखाएं ना हो, किसी प्रकार का तिल या धब्बा टाइप का ना हो, ज़्यादा बेहतर है। दूसरी चीज़, ये उंगली ऊपर से शनि की तरफ भागे, गुरु की उंगली ऊपर से शनि की तरफ भाग रही हो, ये भी एक ज्ञान को दिखाता है। और ऐसे लोग शनि मंदा ग्रह में धीमे धीमे धीमे, और गुरु भी एक तरीके से मंदा ही है क्योंकि 12 महीने तक गोचर करते हैं, वो 2.5 साल तक एक राशि में गोचर करता है शनि, और गुरु जो है 12 महीने तक का। तो ये ये दिखाता है कि लंबे समय तक, अगर ये उंगली आगे से मुड़ी भी है, लंबे समय तक एक चीज पे या फिर कह लीजिए एक प्रोफेशन में आदमी चलता रहेगा। उसके बाद जब साधारण स्थिति में हाथ रखे आदमी तो आ, ये उंगली हल्का सा बाहर की तरफ भाग रही हो, आगे से दबी हो, इस जगह पे हल्की सी झुकी हो शनि की तरफ, लेकिन जब सामान्य स्थिति में रखता है हाथ आदमी तो हल्का सा ये बाहर की तरफ भाग रही हो। तीसरी चीज, एक चीज का ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा रेखाएं ना हो, इसका विशेष ध्यान रखिएगा। और रेखा ये एक ज्ञान को दिखाती है। अगर जीवन रेखा से दो से तीन रेखाएं आपके गुरु पर्वत पे जा रही हैं, ये ज्ञान को, ये ज्ञानी पुरुष होने को दिखाती है, ज्ञानी महिला होने को दिखाती है, और कहीं ना कहीं ये ज्ञान को इतना बढ़ा देती है कि जातक उसको लंबे समय तक करता है। जिन जिस चीज़ की मैं चर्चा पीछे भी किया था कि एक हवा का झोंका आया और थोड़े समय के लिए रहा, उसके बाद भूल गया या फिर चला गया या फिर दिमाग से निकल गया, उस चीज़ को ये ख़त्म करता है। ये लंबे समय तक दिखाता है कि ये जातक जो है लंबे समय तक एक फील्ड में जो है टिका रहेगा। उसके बाद बुद्ध की बात करते हैं, बुद्ध का पर्वत अच्छे से उठा होना चाहिए, सामान्य स्थिति में बेहतर तरीके से बुद्ध का उंगली जो है होनी चाहिए। सामान्य तरीके से बेहतर मतलब ये उंगली बहुत ज़्यादा छोटी नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा लटकी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा बाहर की ओर नहीं भाग रही हो। तीसरी चीज़, बुद्ध का हिस्सा जो है अच्छे से उठाओ, इस पर चार से पांच रेखाएं हों, ये बहुत अच्छा संकेत होता है। रेखा अगर बुध का पर्वत अच्छा उठा भी है, उस पर रेखाएं भी है, तो ये एक संकेत होता है कि जातक जो है बोल के धन कमाएगा। उसके बाद अगर एक रेखा ऐसे करके आ रही है और एक रेखा ऐसे आ गई, मतलब ये रेखा आई और एक रेखा सूर्य की तरफ निकल गई, बहुत अच्छा साइन है। ऐसे में ये कहा जाएगा जातक धन के साथ में, बोलने के साथ धन कमाएगा और धन के साथ में प्रतिष्ठा भी उसकी होगी, नाम भी बहुत होगा अगर ये स्थिति है तो। तीसरी चीज, एक एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, ये यात्राओं को भी बहुत दिखाता है। अगर ये बुध पे चार पांच रेखाएं हैं तो इसको यही मत समझिए कि बोलने, ये लंबी यात्राओं को दिखाता है, या फिर कह लीजिए जो यात्रा करते हैं उसमें लाभ मिलता है। अगर ये स्थिति है तो ये उंगली आपकी जो है इस पोर से ऊपर होनी चाहिए। सूर्य के पोर से बुध की उंगली जो है ऊपर है तो बहुत अच्छा साइन, नीचे है तो भी चलेगा, लेकिन अगर ऊपर है तो बहुत अच्छा साइन है। तीसरी चीज, ये भाग्य रेखा है, यहां से राहु के क्षेत्र में दो से तीन रेखाएं आ रही हैं, ये अचानक प्रतिष्ठा को दिखाता है या फिर कह लीजिए अचानक धन को दिखाता है, अगर ये स्थिति है तो। चौथी चीज इसी में मैं बता देता हूं आपको, अगर यहां से भाग्य रेखा से एक रेखा जो है आपकी गुरु की तरफ जा रही है, ये भी दिखाती है कहीं ना कहीं धार्मिक कार्यों से जातक धन कमाएगा। इसमें से जितने भी पॉइंट मैं बता रहा हूं, अगर चार पांच पॉइंट होंगे तो कहीं ना कहीं आप जो है ज्योतिष की लाइन में या फिर ज्योतिषी आप बन सकते हैं और अच्छे ज्योतिषी बन सकते हैं, उसमें किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं है। अब सबसे बड़ा पॉइंट आप समझिएगा, ये काफ़ी हद तक का जो है आ, दिखाता है कि जातक ज्योतिष या फिर अध्यात्म में जा सकता है नब्बे परसेंट तक का। अगर आपकी जो है गुरु की उंगली आगे से पतली है, पांचों उंगलियों तो बहुत अच्छा है। अब मान लीजिए पांच उंगली हैं, उसमें गुरु की उंगली बहुत पतली है आगे से, बुध की उंगली बहुत पतली है। बात समझिएगा, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा क्योंकि बहुत पॉइंट की बात बता रहा हूँ। बुध की उंगली बहुत पतली है, उसके बाद जो है गुरु की उंगली बहुत पतली है, उसके बाद गुरु का पर्वत अच्छा उठा हुआ है, गुरु का पर्वत और शुक्र का पर्वत जब आप ऐसे करके देखेंगे तो एक सामान्य दिखाई देगा कि एक बराबर में उठा हुआ है गुरु का पर्वत और शुक्र का पर्वत। तीसरी चीज, सबसे पहला पॉइंट मैंने आपको बताया कि उंगली में पोर नुकीला हो, बहुत अच्छा है, गुरु का और बुध का। उसके बाद इस उंगली से गुरु की उंगली लंबी हो, मतलब शनि की उंगली से गुरु की लंबी उंगली, गुरु की उंगली जो है लंबी हो। ज्यादातर हाथों में आपने देखा होगा कि सूर्य की उंगली लंबी होती है। अगर सूर्य से गुरु की उंगली लंबी है, उंगली आगे से नोकदार है, बुध की उंगली भी आगे से नोकदार है, ये पर्वत और ये पर्वत एक सामान्य स्थिति में एक बराबर दिखता है, ऐसे में ये कहा जाएगा। और एक रेखा ये और दो से तीन रेखा ये, ऐसे में ये कहा जाएगा कि जातक धार्मिक कार्यों से धन कमाएगा। ये अगर स्थिति है तो ये नब्बे परसेंट वाली स्थिति नहीं है, निन्यानवे परसेंट वाली स्थिति है। ऐसे जातक धन जो है कहीं ना कहीं आपका धार्मिक कार्यों से कमाते हैं। और दूसरा ऑप्शन होता है कि टीचिंग, टीचिंग और धार्मिक कार्यों से ऐसे लोग धन कमाते हैं। मतलब पहली स्थिति ये होगी, ऊपर से पतली होगी। दूसरी स्थिति होगी बुध की उंगली पतली होगी। तीसरी स्थिति होगी ये पर्वत जो है उठा अच्छे से होना चाहिए, बहुत लोगों का आपने देखा हो बताशे की तरह उठा, वो भी चलेगा। उसके बाद शुक्र का पर्वत और ये पर्वत एक समान हाइट में होना या समान उसका जो है, जब ऐसे करके देखेंगे एक बराबर आपको दिखेगा कि शुक्र का पर्वत और गुरु का पर्वत एक समान हाइट में है। चौथी चीज, राहु से एक रेखा आ रही है, एक दो, दो होगी, तीन होगी, बहुत अच्छा है। उसके बाद एक बुध की रेखा जा रही है और तीन से चार रेखा यहाँ पर है। ये दिखाता है जातक धार्मिक कार्यों से या ज्योतिष से संबंधित कार्यों में अच्छा नाम, अच्छी तरक्की और ज्योतिष से संबंधित कार्य कर सकता है या फिर करेगा। अब मैं एक पत्रिका आपके सामने रखता हूँ, उस पत्रिका पे योग दिखाता हूँ। वैसे मैंने हाथ पे दिखाया, पत्रिका पे दिखाता हूँ किन योगों के कारण ऐसे जातक जो है ऐसे कार्यों में पड़ते हैं या फिर कह लिए अच्छे ज्योतिषी किन योगों के कारण।